आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस प्रॉब्लम में हमें दिया गया है कि एक बॉल को जो है हम जीरो वेलोसिटी से रिलीज करते हैं और वो एच डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद एक स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन से जो है टकराता है। अच्छा, दिया गया है कि स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन जो है वो हॉरिजॉन्टल से alpha डिग्री एंगल बना रहा है, ठीक है। अच्छा, अब हमसे कहा जा रहा है कि जब टकराता है तो वो इलास्टिकली जो है बॉल रिबाउंड करता है, ठीक है। हमसे कहा जा रहा है कि जब पहली बार टकराया उसके बाद जब अगले बार जब टकरा रहा होगा तो पहले बार और दूसरी बार टकराने के बीच में वो अलोंग द inclined plane कितना चला होगा, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा। यानी कि हमसे ये कहा जा रहा है कि ये हमारा इंक्लाइंड प्लेन है जिसका एंगल alpha है, ठीक है। हमने यहाँ से एक बॉल को रिलीज कर दिया जो यहाँ पहुँचने के बाद जो है उस इंक्लाइंड प्लेन से टकराता है, ठीक है। तो हमें कहा जा रहा है कि ये डिस्टेंस जो है ये कितना है, स्मॉल एच है। लेट से कि ये पॉइंट ए है, ठीक है। अच्छा, हमसे ये भी कहा जा रहा है कि इलास्टिकली रिबाउंड करता है। तो इलास्टिक रिबाउंड करने का क्या मतलब हुआ कि ये अगर प्लेन का, ये इंक्लाइंड प्लेन का अगर हम नॉर्मल बनाएं तो इससे जितने एंगल पे आ रहा था उतने ही एंगल पे रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। तो ये तो alpha है, ठीक है। ये अगर alpha है तो ये 90 डिग्री माइनस alpha हो जाएगा, तो ये भी 90 डिग्री माइनस alpha हो जाएगा, और क्योंकि ये जो है 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री माइनस alpha है तो ये alpha हो जाएगा, तो इसको भी alpha होना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि अच्छा, तो अगर ये alpha हो गया, ठीक है, ये alpha है और क्या करते हैं, ठीक है, तो इस लाइन से alpha डिग्री एंगल पे ये डिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। हम इसको क्या करते हैं, इसको एक्स एक्सिस बोल देते हैं, इसको वाई एक्सिस बोल देते हैं, ठीक है। इसको एक्स एक्सिस बोल दें, इसको वाई एक्सिस अगर बोल दें। अच्छा, हम एक चीज जानते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है हमेशा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगता है, ठीक है। तो इसके जो है, इसके भी हम दो कंपोनेंट्स कर देते हैं, एक तो अलोंग द एक्स और एक परपेंडिकुलर टू एक्स, ठीक है। तो अगर हम देखें तो ये एंगल जो है alpha है, ये 90 डिग्री है, तो ये कितना हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस alpha, 90 degree minus alpha. तो ये एंगल भी जो है 90 डिग्री माइनस alpha हो जाएगा, ठीक है, वर्टिकल से जो एक्स एक्सिस का एंगल है, वर्टिकल से जो एक्स का एंगल है वो 90 डिग्री माइनस alpha है। तो इसके दो कंपोनेंट्स क्या हो जाएँगे, एक तो जी का इधर साइन alpha हो जाएगा, तो इधर जी साइन alpha हो गया, और इधर क्या हो जाएगा, ये जी कॉस alpha हो गया, ठीक है। अच्छा, इससे पहले लेट्स से कि फाइनली वो चलता है तो आ करके इस पॉइंट बी पे जो है कोलाइड करता है, यानी कि वो जो है कुछ ऐसा मूव कर रहा होगा और आकर के बी पे कोलाइड किया, ठीक है। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, हम पॉइंट ए पे इसकी वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमें दिया गया है कि इनिशियली जीरो वेलोसिटी से रिलीज किया गया, ठीक है। एक्सेलरेशन जो है वो माइनस ऑफ जी है क्योंकि वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, और डिस्प्लेसमेंट कितना होना है, minus of h vertically downward direction में, ठीक है। डाउनवर्ड है इसलिए माइनस एच लिया मैंने, ठीक है। तो अगर हम s equal to U T plus half A T sorry v square equal to U square plus of two A S अगर लगा दें तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो था, v square equal to two into minus of g into minus of h, तो ये हो जाएगा यहाँ से v equal to root under two G H, ठीक है। यानी कि जो बॉल है वो यहाँ जब पहुंचेगा तो उसकी वेलोसिटी हो चुकी होगी रूट टू जी एच, ठीक है। रूट टू जी एच से टकराएगा और रूट टू जी एच से ये हमारे वाई एक्सिस से alpha डिग्री एंगल बनाते हुए वो निकल जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये हमारा जो है इंक्लाइंड है, हम इस इंक्लाइंड को इसको रीड्रॉ अगर करें तो इस तरह से रीड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है। हमारा जो बॉल है उसका मोशन कुछ ऐसा होगा, ठीक है। उसकी इनिशियल वेलोसिटी यहाँ से होगी कितनी, ये हो जाएगी root under two G H, ठीक है। और ये एंगल दिया गया, ये हमारा alpha हो जाएगा, ठीक है। तो इस यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ से you x, यहाँ से दो कंपोनेंट आएगा, एक तो y में एक x में। अच्छा, एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट्स कैसे कैसे हैं, यहाँ से g sin alpha इधर लग रहा है और एक g cos alpha इधर लग रहा है, g cos alpha इधर लग रहा है, ठीक है। तो अगर ये ux जो है तो ux कितना हो जाएगा, root two G H sine alpha, और uy कितना हो जाएगा, root two G H cos alpha, ठीक है। अच्छा, एक्सेलरेशन इन x कितना है, g sine alpha, acceleration in y कितना है, एक्सेलरेशन इन y है minus of g cos alpha, ठीक है। अच्छा, अगर हम देखें तो ये जो है बॉल जो है यहाँ से यहाँ कब टकराएगा? जब परपेंडिकुलर टू द प्लेन उसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो हो जाए, यानी कि इसकी तरफ़ से देखें तो वाई एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो जाए, ठीक है। तो for colliding colliding the for colliding the inclined plane again, inclined plane plane again, ठीक है, क्या हो जाएगा? डिस्प्लेसमेंट इन वाई ज़ीरो हो जाएगा, यानी S Y equals to zero. तो डिस्प्लेसमेंट इन वाई को कैसे लिखेंगे? U Y T minus of plus of one by two A Y T square equals to zero. तो यहाँ से एक टी चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा टी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा? Two y two u y sorry यहाँ से कितना आ जाएगा? Two u y divided by A y, ठीक है। यानी कि ये हमारा हो गया t equals to two root two g h, ठीक है, cos alpha divided by A y कितना है? Minus of g cos alpha, minus of g cos alpha, ठीक है। बल्कि ये ए वाई का जो मतलब मैग्नीट्यूड वाइज, तो मतलब ये मैग्नीट्यूड वाइज इसका होगा, यहाँ से माइनस साइन जो है, ठीक है, ये नहीं रहेगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा एक जी से जी कैंसिल कर दें, कॉस alpha से कॉस alpha कैंसिल कर दें, ठीक है। तो t इक्वल टू हमारा आ जाएगा two root under two h divided by g, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देने की बात यह है कि ए वाई जो है यहाँ पे मैग्नीट्यूड होगा। इस चीज को जब हम मतलब ये सारे वैल्यूज हम पुट करेंगे यहाँ पे तो वो आ जाएगा इतना, ठीक है, इतना आ जाएगा। बल्कि हम तो चाहें तो इसको नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन वैसे मैं मिटा ही देता हूँ। तो हमारा t इतना आ गया, t इतना आ गया। तो हमारा डिस्प्लेसमेंट इन हमसे पूछा जा रहा है कि A से B तक पहुँचने में अलोंग द इंक्लाइंड प्लेन कितना ट्रेवल किया होगा, ठीक है। उसको अगर हम L बोल दें, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस अगर हम L बोल दें तो L कितना आ जाएगा, ठीक है, L इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, U x t plus of one by two a x t square, ठीक है? तो यू एक्स टी कितना है? Root under two g h sine theta, ठीक है? साइन साइन alpha बल्कि, ठीक है? यहाँ पे हमारा टी हो जाएगा two root two h divided by root g, ठीक है? इसके बाद plus of one by two a x कितना है? जी साइन alpha, ठीक है? A x g sine alpha था हमारा टाइम्स टी स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा हमारा? Four two eight h divided by g, ठीक है? तो अगर यहाँ से हम देखें तो ये हो जाएगा जी से एक जी कैंसिल हो जाएगा, टू से ये four times four h times cancel हो जाएगा, ठीक है? और यहाँ से हमारा आएगा टू टू जा four h four h sine alpha plus of four h sine alpha, ठीक है? तो एल हमारा कितना आ गया? एल इक्वल टू हमारा आ जाएगा एट एच साइन alpha, ठीक है? तो हमारा एल आ गया एट एच साइन alpha, यही हमसे पूछा गया था, ठीक है? तो इसका क्या मतलब हुआ कि जब पहली बार जो है इंक्लाइंड प्लेन से टकराया और जब दूसरी बार टकराया तो इन दो कॉलिजन्स के बीच में वह इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग एल डिस्टेंस ट्रेवल कर चुका होगा और एल इक्वल टू है हमारा एट एच साइन alpha, तो ये हमारा आंसर हो गया।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।